नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल पर, जहां केवल कही जाती है सच बात सच की। देखिए, एक सवाल है अभी उठा है कि भाई क्या हमें जजमेंटल बनना चाहिए? इसका जवाब है नहीं, नहीं बनना चाहिए। तो क्या हमें किसी को सही मार्ग दिखाना चाहिए? इसका जवाब है हाँ, सही मार्ग दिखाना चाहिए। अगर कोई गू खा रहा है तो उसको बोल देना चाहिए कि भाई ये मत खाओ, ये गलत चीज़ है, उसको समझा दो। ना समझे उसकी अपनी मर्जी। लेकिन ये भी सोचो कि भाई ये रास्ते में करा किसने, उसे भी पकड़ो। अगर समाज की बात उठेगी तो समाज में फिर बहुत सी बात उठेगी, आपकी अपनी मर्जी नहीं चलेगी, समाज के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो समाज में तो बहुत सी बात है। समाज में ये भी क्या ये आया, आया कहाँ से? जो भाई सोनाली फोगाट एक दूसरे भाई पहलवान साहब हैं, उन्होंने जो ड्रग्स ली उसके लिए हम सबको दुख है, जो भी उनके साथ गलत हुआ। लेकिन बात है कि ड्रग आया कहाँ से समाज में? जब बात सही बात कहोगे तो दिक्कत हो जाएगी। ड्रग समाज में आया कहाँ से, लाया कौन? ड्रग लाने वाले को आप फांसी दो, जो ड्रग बेचता है उसको फांसी दो, खुलेआम लटकाओ फांसी पे। कुरान पाक में एक बात कही गई है कि सख्त सज़ा दो। लोगों ने आपत्ति की कि अगर सख्त सज़ा देंगे तो लोग मर जाएंगे। बोले नहीं, छोटी थोड़ी सज़ा पचास आदमी को देने के बजाय एक आदमी को ज़्यादा सज़ा दो। सत्यार्थ प्रकाश में ये बात कही गई है कि मृत्युदंड दो। लोगों ने कहा कि छोटी सज़ा के लिए मृत्युदंड, बोला हाँ मृत्युदंड। क्यों? क्योंकि आदमी को थोड़ी थोड़ी सज़ा देने से बढ़िया है कि एक आदमी को ज़्यादा सज़ा दो जो ऐसी हो कि देखने वाला डर जाए। इसे कहते हैं सही कानून। भाई ड्रग कहाँ से आ रहा है हिंदुस्तान में? कौन ला रहा है? कौन ला रहा है? किस लिए फिर ये हमारी सेना पे बॉर्डर सिक्योरिटी किस लिए खड़ी है? नहीं है इनके बस का तीनों बोलो भाई दूसरे जवान आएंगे वो करेंगे सोचो तुम्हारे बस के नहीं, घर जाओ। सवाल अनेक हैं, जवाब कोई नहीं है। क्यों? यार सबसे बड़ी बात आज के समाज में होने करनी है कि भाई हिंदू खतरे में है, मुसलमान खतरे में है, धर्म खतरे में है। बहस टीवी पे किसकी होगी? धर्म की। कि भाई धर्म की बात कर लो पहले बैठ के, धर्म खतरे में है। कमाल है जी, धर्म खतरे में आ गया, बताओ, रावण के टाइम में धर्म खतरे में नहीं आया, कंस के टाइम में धर्म खतरे में नहीं आया, आज के डेट में धर्म खतरे में आ गया। अच्छा धर्म है, समझ से बाहर है धर्म तो। तो भाई सवाल देखो, हमें जजमेंटल नहीं बनना, लेकिन सही मार्ग दिखाना है किसी को, लेकिन सही मार्ग को कैसे दिखाएं, किसके अनुसार दिखाएं? सही मार्ग को दिखाने का तरीका है कि उसको धीरे से बता दिया जाए, समझा दिया जाए, और समाज में भी देख, समाज भी ये देखे कि ये चीज़ यहाँ आई कहाँ से, यह चीज़ यहाँ कहाँ से आई, इस पर बहस हो। ये है स्थायी समाधान। समाधान दो तरह के होते हैं, एक अस्थायी समाधान, एक स्थायी समाधान। मान लो कहीं पानी भर जाता है, पानी को भाई हटा दिया, झाड़ू मार दी, परास से बाल्टी से उसे फेंक दिया, ये है अस्थायी समाधान, पानी फिर आ जाएगा। लेकिन एक है स्थायी समाधान, पानी आया कहाँ से, उस, उस जो सोर्स ऑफ वाटर उसे बंद करो, और जब सोर्स ऑफ वाटर बंद हो जाएगा तो पानी आएगा नहीं वहाँ पे, और पानी जब आएगा नहीं तो सफाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसे कहते हैं परमानेंट सॉल्यूशन। तो बात हमेशा परमानेंट सॉल्यूशन की होनी चाहिए, टेम्परेरी सॉल्यूशन की नहीं। टेम्परेरी सॉल्यूशन से कोई फ़ायदा नहीं होता समाज का। तो फिर समाज का फ़ायदा कैसे होता है? समाज का फ़ायदा परमानेंट सॉल्यूशन से होता है। और ज़रूरी नहीं कि कोई वानप्रस्थ बन बन जाए तो उसको सब पता है, कुछ नहीं पता उसको। कई बार गृहस्थी उससे ज़्यादा समझदार होता है, गृहस्थी ज़्यादा समझदार कई बार ब्रह्मचारी होता है। कोई ये समझे कि वानप्रस्थी बन गया है, कुछ नहीं, इनसे कोई फ़ायदा नहीं। ज्ञान जो है ना, नॉलेज, वो किसी भी व्यक्ति के अंदर आ सकता है, एक साल के बच्चे के अंदर भी आ सकता है, और बूढ़े के अंदर भी ना आए, बड़बड़ाता रहे बैठ के। ऐसे बहुत से हैं, आप ढूंढो मिल जाएंगे। उनको ये करते रहेंगे ऐसे कोई, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं इसका। फ़ायदा किसका है? फ़ायदा है कि ज्ञान सच्चा क्या है। सॉल्यूशन तो दे रहा है आदमी, सॉल्यूशन परमानेंट दे रहा है कि टेम्परेरी दे रहा है। झंडा तो पकड़ा दिया सबके हाथ में, लेकिन झंडी वाली कार किसको दी? सब झंडे लेके घूम रहे हैं और झंडे वाली कार किसके पास है ये देखो। जब आदमी ये देखने लग जाएगा भाई झंडा तो है सबके हाथ में और झंडे वाली कार उसके पास, ऐसा क्यों? तो समझो कि वो सही सॉल्यूशन की तरफ चल पड़ा है। समझिए बात को। और बाकी कोई सवाल है तो पूछिए और जवाब आपको देंगे। आपका धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद सभी भाइयों का।